Good morning everyone. So friends, देख लेते हैं आज की टिप्स हैं क्या, बहुत ही कमाल के kitchentips. फ्रेंड्स, पाँच मिनट का समय निकालकर वीडियो को पूरा ही देखिएगा। नंबर वन, बर्तन साफ रखने के लिए नियमित रूप से नमक और सीरा लगाएँ। नंबर टू, ताजगी को बनाए रखने के लिए फ्रिज में बाकी रहने वाली सब्जी को ठंडे पानी में डालें। रसोई में बॉक्स रखकर सामग्री को सूचित रखें और सही ढंग से लेबल करें। नंबर फोर, तेल और मसाले को ठंडे स्थान पर रखने से उनकी खुशबू बनी रहेगी। नंबर फाइव, चावल पकाने से पहले उन्हें अच्छे से धोकर भिगो कर रखें। यह सुनिश्चित करेगा कि वे अच्छे से पकें। नंबर सिक्स, सो फ्रेंड्स देख लेते हैं नंबर सिक्स है क्या, नींबू के रस को सब्जियों पर छिड़क कर उन्हें ताजगी देने में मदद करेगा। Number seven, number seven, bread के टुकड़े स्वादिष्ट करने के लिए उन्हें घी में तलकर आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर एट, बर्तन धोने के बाद उन्हें अच्छे से सुखा लें ताकि कोई बैक्टीरिया ना बढ़े। नंबर नाइन, बॉइलिंग वाटर का उपयोग जल्दी से और सुरक्षित रूप से खाना पकाने के लिए करें। नंबर टेन, बर्तन को आसानी से साफ करने के लिए उन्हें अच्छे से सोडा बीकार बोनेट के पानी में भिगो कर रखें। नंबर इलेवन, धनिया पत्तियों को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उन्हें धूप में सुखा सुखा लें और फिर कुचल कर उपयोग करें। नंबर ट्वेल्व, टमाटर को आसानी से छीलने के लिए उन्हें गर्म पानी में डालें और फिर ठंडे पानी में रखें। नंबर थर्टीन, बने हुए खाने को गर्म रखने के लिए एक थर्मस में गर्म पानी डालकर उसमें रखें। नंबर फोर्टीन, अच्छी तरह से पके हुए खाने को ठंडा होने से बचाने के लिए उन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में काटकर ठंडे में रखें। नंबर फिफ्टीन, तेज़ मसालों को ताजगी बनाए रखने के लिए उन्हें सूखी और ठंडी जगह पर सील करके रखें। नंबर सिक्सटीन, दही को टूटे हुए नहीं होने देने के लिए उसमें एक चम्मच चीनी मिलाएं, इससे आपकी दही बिल्कुल भी इधर-उधर नहीं होगी। नंबर सेवनटीन, अदरक और लहसुन को साफ करने के लिए उन्हें थोड़ा सा तेल लगाकर हाथों से रगड़ें, आपका अदरक और लहसुन अच्छे से साफ हो जाएगा। नंबर एटीन, खाने के स्वाद को बढ़ाने के लिए अदरक का रस और शहद मिलाकर एक छोटे जाम में रखें। नंबर नाइनटीन, चाय को बनाए रखने के लिए इलायची और अदरक को चाय पत्ती के साथ मिलाकर रखें, इससे आपकी चाय बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। नंबर ट्वेंटी, स्वादिष्ट फलों को तैयार करने के लिए उन्हें थोड़े से नमक और काली मिर्च से स्वादिष्ट बनाएं। नंबर ट्वेंटी वन, चावल को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उन्हें पानी में थोड़ा सा घी डालकर पकाएं, इससे आपके चावल बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे। नंबर ट्वेंटी टू, आटा गीला होने पर उसे स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए थोड़ा सा नमक मिलाएं। नंबर ट्वेंटी थ्री, आलू को तेज़ी से बनाने के लिए उन्हें पहले से ही उबाल कर रखें। नंबर ट्वेंटी फोर, चाय की पत्तियों को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उन्हें सूखे और ठंडे स्थान पर सुरक्षित करके रखें। नंबर ट्वेंटी फाइव, खाने को अच्छे से पकाने के लिए बारिश के पानी को सुरक्षित तौर पर इस्तेमाल करें। नंबर ट्वेंटी सिक्स, रसोई में सुरक्षितता बनाए रखने के लिए चमचे, काटनी और बर्तनों को स्थानीय तौर पर अलग रखें। नंबर ट्वेंटी सेवन, बने हुए खाने को जल्दी से गर्म करने के लिए माइक्रोवेव का उपयोग करें। नंबर ट्वेंटी एट, तंदूरी रंग को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उसमें थोड़ा सा दही मिलाएँ, इससे आपकी तंदूरी रोटी का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा बना रहेगा। नंबर ट्वेंटी नाइन, काठी या काठियावाड़ी स्वाद के लिए मुस्तार्द तेल में राई और साजीवनी डालकर तड़का लगाएँ। नंबर थर्टी, दाल में स्वाद और सुगंध बढ़ाने के लिए उसमें थोड़ा घी और जीरा तड़का लगाएँ। नंबर थर्टी वन, गर्म पानी में थोड़ा सा हल्दी मिलाकर पीने से सर्दी और खांसी में राहत मिलती है। नंबर थर्टी टू, ब्रेड को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उसमें घी में थोड़ा सा थोड़ा सा तलना अच्छा है। ब्रेड को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उसे घी में थोड़ा तल लें तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनेगा। नंबर थर्टी थ्री, ताजगी को बनाए रखने के लिए सब्जी को उबालने से पहले उसमें नींबू का रस मिलाएँ। नंबर थर्टी फोर, स्वादिष्ट दही पकौड़े बनाने के लिए बेसन में हींग और अदरक पाउडर मिलाएँ। नंबर थर्टी फाइव, बने हुए खाने को ठंडा रखने के लिए उसे फ्रिज में रखने से पहले थोड़ी देर रूम टेम्परेचर पर रखें। नंबर थर्टी सिक्स, चाय की पत्तियों को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उन्हें सूखे और ठंडे स्थान पर रखें। नंबर थर्टी सेवन, अगर आप तेल या घी का उपयोग कम करना चाहते हैं तो खाना बनाते समय उपयोग करने के लिए अच्छे गुणवत्ता वाले नॉन स्टिक कढ़ाई का उपयोग करें। नंबर थर्टी एट, जिन फलों और सब्जियों को फ्रिज में रखना है उन्हें बंद किए हुए प्लास्टिक बैग में सहेजें ताकि वे जल्दी से बिगड़ ना जाएं। नंबर थर्टी नाइन, बर्तनों को स्वच्छ रखने के लिए उन्हें अच्छे से सोडा बाइकार्बोनेट के पानी में भिगोकर साफ करें। नंबर फोर्टी, रसोई से बचे हुए चावलों को फ्राई पैन में तलकर कुरकुरा बनाने के लिए उनमें थोड़ा सा दही मिलाएं। नंबर फोर्टी वन, उबली हुई दाल में थोड़ा तेल और हींग मिलाने से उसकी स्वाद में बढ़ोतरी होती है। नंबर फोर्टी टू, अगर आपका ब्रेड टोस्ट नहीं हो रही है तो टोस्टर की रेड पर थोड़ा सा घी लगाएं। नंबर फोर्टी थ्री, किसी भी तरह की बदबू को दूर करने के लिए फ्रिज में नींबू के टुकड़े रखें। नंबर फोर्टी फोर, अगर आपकी रोटियां फूली नहीं, फूल नहीं रही हैं तो उन्हें पनीर या गेहूं के आटे के साथ मिलाकर बनाएं। नंबर फोर्टी फाइव, तैयार चटनी चटनी को अधिक समझदारी से बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा दही और टमाटर जूस मिलाएं। नंबर फोर्टी सिक्स, खाना बनाते समय समझदारी से बर्तन का चयन करें, जैसे कि नॉन स्टिक या स्टेनलेस स्टील, ताकि खाना न न चिपके। नंबर फोर्टी सेवन, बचे हुए चावल से बनी बिरयानी को मज़ेदार बनाने बनाए रखने के लिए उसमें थोड़ा सा दही मिलाएं। नंबर फोर्टी एट, बने हुए बिरयानी को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उसमें थोड़ा सा साफर जली के पानी मिलाएं। नंबर फोर्टी नाइन, खाना बनाते समय अगर तुम्हें धूप में खड़ा रहना है तो एक ऊपर से नीचे जाने वाली धूपिया टोपी पहने। नंबर फिफ्टी, स्वादिष्ट मिक्स वेजिटेबल सूप बनाने के लिए उसमें थोड़ी सी तुलसी पत्तियां मिलाएं।
नंबर फिफ्टी वन, बने हुई पूरी को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उसमें गुड़ और घी से भरकर खाएँ। नंबर फिफ्टी टू, स्वादिष्ट गोभी मंचूरियन बनाने के लिए गोभी को थोड़े बड़े टुकड़ों में काटें। नंबर फिफ्टी थ्री, बने हुए ब्रेड पकोड़े को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उन्हें टमाटर की चटनी के साथ सर्व करें। नंबर फिफ्टी फोर, स्वादिष्ट बटर नान बनाने के लिए उसमें थोड़ा सा घी और कटा हुआ पुदीना मिलाएँ। नंबर फिफ्टी फाइव, बने हुए बिरयानी को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उसमें थोड़ा सा गरम मसाला मिलाएँ। नंबर फिफ्टी सिक्स, स्वादिष्ट पानी पूरी बनाने के लिए पूरियों को ठंडे मीठे पानी में भिगोकर उन्हें तैयार करें। नंबर फिफ्टी सेवन, स्वादिष्ट दही बड़ा बनाने के लिए उसमें थोड़ा सा दही का पानी मिलाएँ और फिर खूबसूरती से गर्मा गर्म परोसें। नंबर फिफ्टी एट, स्वादिष्ट चॉकलेट मिल्क शेक बनाने के लिए उसमें थोड़ा सा वनीला आइसक्रीम और शावरमा चॉकलेट मिलाएँ। नंबर फिफ्टी नाइन, बने हुए चावलों को स्वादिष्ट बनाए रखने के लिए उनमें घी में उन्हें घी में तड़के में जीरा और धनिया पत्तियों के साथ परोसें। नंबर सिक्सटी, स्वादिष्ट गाजर का हलवा बनाने के लिए उसमें थोड़ा सा खोया और चार मूली को सीधे शुगर के साथ मिला। सो फ्रेंड्स, आज की ये थर्टी kitchentips आपको कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर new है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी तो फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक की थी। फ्रेंड्स, आपको यह वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching my video.